Hello friends, you are welcome in your channel Dream English Classes. तो आज की इस video में हम बात करने वाले हैं Under, Beneath और Underneath के बारे में। आज हम इन तीनों Prepositions को बहुत ही बारीकी से समझने वाले हैं, तो video को एंड तक देखिएगा। तो फिर चलिए video को हम स्टार्ट करते हैं। तो video को हम स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं Under के बारे में। Under की मीनिंग होती है नीचे, पर जब कोई चीज़ किसी वस्तु के नीचे होती है और उन दोनों का आपस में टच ना हो रहा हो तो इस कंडीशन में हम Under का यूज़ करते हैं। आप एग्जाम्पल से बेहतर समझेंगे। पहला एग्जाम्पल है, मैं पेड़ के नीचे सो रहा था। मैं पेड़ के नीचे सो रहा था। तो जब मैं पेड़ के नीचे सोऊंगा तो मेरा और पेड़ का आपस में टच नहीं होगा। सिर्फ मैं उसके नीचे हूँ लेकिन मुझसे मेरा और पेड़ का टच नहीं हो रहा है, तो इस, इस कंडीशन में हम Under का यूज़ करेंगे। I was sleeping under the tree. मैं पेड़ के नीचे सो रहा था। I was sleeping under the tree. तो यहाँ पे हमने Under का यूज़ किया है। अगला एग्जाम्पल है, वो छत के नीचे बैठा है। वो छत के नीचे बैठा है। अब देखिए, छत के जब वो नीचे बैठेगा तो छत का और उसका आपस में टच नहीं हो रहा होगा, तो इस कंडीशन में हम Under का यूज़ करेंगे। He is sitting under the roof. He is sitting under the roof. तो यहाँ पे भी हमने Under का यूज़ किया है। आप Under को अच्छे से अब समझ गए होंगे। तो फिर चलिए अब हम बात करते हैं Beneath और Underneath के बारे में। Beneath और Underneath इन दोनों का भी मतलब होता है नीचे। Under और Beneath दोनों का मतलब होता है नीचे। जब कोई वस्तु किसी वस्तु के नीचे होती है और उन दोनों का आपस में टच होता है तो इस कंडीशन में हम Beneath या फिर Underneath का यूज़ करते हैं। आप इन दोनों का यूज़ कर सकते हैं, चाहे आप Beneath का यूज़ कीजिए चाहे Underneath का, दोनों का मतलब होता है नीचे, नीचे पर टच होते हुए। एग्जाम्पल से आप बेहतर समझ पाएंगे। पहला एग्जाम्पल है, मेरा किताब तकिए के नीचे है। मेरा किताब तकिए के नीचे है। तो जब किताब तकिए के नीचे होगा तो किताब का और तकिए का आपस में टच होगा, तो इस कंडीशन में हम Beneath या फिर Underneath का यूज़ करते हैं। My book is beneath the pillow. My book is beneath the pillow. आप इस सेंटेंस को ऐसे भी बना सकते हैं, my book is underneath the pillow. चाहे आप Beneath का यूज़ करें चाहे Underneath का। अगला एग्जाम्पल है, रोड कार के नीचे है। रोड कार के नीचे है। जब कार ऊपर से चलेगी तो रोड जो होगी वो कार के नीचे होगी। तो जब कार रोड के ऊपर से चलेगा तो कार का और रोड का आपस में टच होगा। तो यहाँ पे टच हो रहा है और नीचे है, तो इस कंडीशन में हम Beneath या Underneath का यूज़ करते हैं। Road is beneath the car. Road is beneath the car. हम इस सेंटेंस को ऐसे भी बना सकते हैं, road is underneath the car. चाहे आप Beneath का यूज़ करें चाहे Underneath का, दोनों का मतलब होता है नीचे और बिना टच हुए, मतलब टच होते हुए।
तो वीडियो को हम यहीं तक रहने देते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि रोज़ आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में।